आज हमारे पास एक बड़ी न्यूज आई है। सैमसंग के एक मैसिव लीक्स ने गैलेक्सी S24 FE के बारे में ऑलमोस्ट एवरीथिंग रिवील कर दिया है, जिसमें इसके स्पेसिफिकेशंस, डिजाइन, कलर और फीचर्स भी इंक्लूडेड है। तो चलिए सभी फीचर्स के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले डिजाइन और कलर्स देखते हैं। S24 FE की डिजाइन तो क्लासिक गैलेक्सी S24 style के साथ सिमिलर मिल जाती है। इसमें एक फ्लैट फ्रंट मिलता है और बैक भी फ्लैट मिल जाएगा जो ग्लास पैनल के साथ आता है। फोन में साइड्स एल्यूमिनियम की मिल जाती है और कॉर्नर्स राउंडेड मिलेंगे, लेकिन ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं बेजल्स थोड़ी बड़ी मिल जाती है, स्पेशली चीन थोड़ी बड़ी मिलती है। बाकी साइड बेजल्स में इतना डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अब कलर्स की बात करें तो Samsung Galaxy S24 FE में फाइव कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, blue, graphite, mint, silver and yellow. अब डिस्प्ले की बात करें तो फोन में 6.7 इंच की एमोलेड स्क्रीन मिल जाती है, जिसमें फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन मिलेगा, 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिलेगी और 1900 नीट्स तक पीक ब्राइटनेस मिलती है। स्क्रीन को गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस का प्रोटेक्शन मिल जाता है और फोन में I P sixty seven rating मिलेगी, यानी वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस है ये फोन। फोन में कैमरा की बात करें तो फ्रंट में 10 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, बैक में 40 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा और 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाएगा और आखिरी में थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा मिल जाता है। बाकी फोन में हार्डवेयर की बात करें तो गैलेक्सी S24 FE में ज़्यादातर मार्केट में लेटेस्ट एक्सिनोस 2400 प्रोसेसर मिलने वाला है, लेकिन अगर आप यूएस में हैं तो आपको स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री प्रोसेसर मिल सकता है। तो दोनों ही प्रोसेसर में फोन में परफॉर्मेंस तो आउटस्टैंडिंग मिलने वाला है। लेकिन ये इंटरेस्टिंग बात है कि पिछले कुछ सालों में सैमसंग अपनी फैन एडिशन फोन में पिछले साल का फ्लैगशिप प्रोसेसर लेके आता है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार लेटेस्ट फ्लैगशिप प्रोसेसर के साथ ही आने वाला है फैन एडिशन फोन। फोन में कितनी रैम और स्टोरेज मिलने वाली है ये अभी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन एट जी बी और ट्वेल्व जी बी रैम का ऑप्शन मिल जाएगा और वन ट्वेंटी एट और to fifty six G B storage का ऑप्शन मिल सकता है। फोन में बैटरी लाइफ तो ऑलवेज इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो S twenty four F E में four thousand five hundred and sixty five M H की बैटरी मिलने वाली है, जो एस ट्वेंटी फोर और एस ट्वेंटी फोर प्लस की बैटरी कैपेसिटी के बीच में आती है। एज पर सैमसंग फुल चार्ज करने पे फोन में 78 आवर्स का ऑडियो प्ले कर सकते हैं और 29 आवर्स का वीडियो प्ले कर सकते हैं। फोन में ओएस की बात करें तो एंड्रॉइड 14 बेस्ड वन you आई 6.1.1 मिलने वाला है। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात और है, S twenty four F E में Z Fold 6 के सभी ए आई फीचर्स मिलने वाले हैं, जैसे कि portrait studio, sketch to image, generative edit, circle to search and live translation जैसे फीचर्स मिल जाएंगे। वैसे अभी हमें एग्जैक्ट प्राइस का पता नहीं है, लेकिन सैमसंग ने जैसे एस ट्वेंटी फोर सीरीज की प्राइस को इंक्रीज किया है, इसीलिए एस ट्वेंटी फोर एफ ई की प्राइस भी यूएसए में अराउंड सिक्स हंड्रेड फोर्टी सिक्स dollars तक आ सकती है। इस सभी फीचर के साथ आप शायद सोच रहे होंगे S twenty four F E S24 और S24 प्लस के कंपेयर में क्या डिफरेंस है? मेन डिफरेंस की बात करें तो स्क्रीन की साइज, बैटरी कैपेसिटी, बेजल्स की size, display brightness, Gorilla Glass का प्रोटेक्शन और आईपी रेटिंग में डिफरेंस मिल जाता है। और S24 FE की प्राइस S24 और S24 प्लस के कंपेयर में काफ़ी कम आ सकती है, जिसे S24 FE एक बजट फ्रेंडली फ्लैगशिप फोन बन जाता है। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं S24 FE के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में लॉन्च होना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.